लंबे समय तक सुस्त एवं नरम रहने के बाद हाल के दिनों में सरसों का भाव कुछ तेज हुआ है, जिससे किसानों को थोड़ी राहत मिली है। सरसों तेल एवं सरसों खल की मांग में भी थोड़ी तेजी आई है। वैसे सरसों खल का निर्यात प्रदर्शन अब तक उत्साहवर्धक तो दूर, संतोषजनक भी नहीं रहा है। नेफेड तथा हैफेड जैसी सरकारी एजेंसियों की खरीद एवं तेल तथा खल की अच्छी मांग के सहारे सरसों का भाव कुछ तेज हुआ है। उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार चालू रबी मार्केटिंग सीजन के दौरान 21 मई 2024 तक सरकारी एजेंसियों द्वारा कुल 18.88 लाख टन सरसों की खरीद की गई। उसके तहत राजस्थान में 3.21 लाख टन, हरियाणा में 3.25 लाख टन, मध्य प्रदेश में 3.33 लाख टन, गुजरात में एक दशमलव शून्य शून्य लाख टन तथा उत्तर प्रदेश में पैंतीस हजार टन सरसों की खरीद हुई, जबकि हरियाणा सरकार की अधिकृत एजेंसी हैफेड द्वारा राज्य में सात दशमलव सात चार लाख टन सरसों की खरीद अलग से की गई। इसके अलावा इन एजेंसियों के पास सात दशमलव पाँच शून्य लाख टन सरसों का पिछला बकाया स्टॉक भी मौजूद था। इस तरह सरसों का कुल स्टॉक बढ़कर छब्बीस दशमलव तीन आठ लाख टन पर पहुंच गया, जिसमें अठारह दशमलव आठ आठ लाख टन की खरीद एवं सात दशमलव पाँच शून्य लाख टन का पिछला स्टॉक शामिल है। जानकारों के अनुसार सरसों तेल में तेजी का एक चरण आ चुका है, जबकि दूसरा चरण तब आएगा जब अचार निर्माताओं की मांग बढ़ेगी। यह दौर मध्य जून से आरंभ हो सकता है। सरकारी एजेंसियां जब अपने स्टॉक की बिक्री आरंभ करेंगी तब बाजार में स्थिरता का माहौल बन सकता है। फिलहाल किसानों से पाँच हजार छह सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल की दर से सरसों खरीदा गया है। Bureau report, market times TV.